हरे कृष्णा जय गौर हरी श्री सीटा राम लक्ष्वन भक्त हनुमान जी के विजय हो तो फिर हर साल की तरह इस साल भी दिपावली आ गए हमारा स्वभग्य है कि हमें इस साल भी दिपावली बनाने का मौका मिल रहा है तो इस दिपावली पे हर साल की तरह आप सब को परिवार समेत हमारे गौरांग इंस्टिट्यूर्ट फवेधिक एजूकेशन की ओर से बहुत बहुत शुब कामना है प्रंदु शुब होता क्या है शुब तो जब है जब सुरी राम जी हमारे जीवन में आएंगे और वो कैसे आएंगे तो हनुमान जी ने बताया है राम काज करभे को आतुर तो राम जी की आज्या को का पारन करने के लिए हमें आतुर होना पड़ेगा तो राम जी के आज्या कहां से जाने बड़े सिंपल है राम जी और कृष्ण भगवान में कोई भेद नहीं है रत्ती भर भी भेद नहीं है सिर्व लीला का भेद है ड्रामा का भेद है तो राम जी कृष्ण भगवान के रूप में हमें अपनी आग्या बता रहे हैं शेरिमत भागोधी ताम तो आप से नुरोध हैं कि सब कि सब भगवान राम की आग्या का पारण करें अपने जीवन मेर राम भक्ती लेकर आएं राम भक्ती लेकर आएं राम अजी की आग्या का पारण करके अपने घर को ये उद्ध्या बनाएं है ना जी अगर पिछले साल और पिछले सालों में ऐसा नहीं किया तो इस साल प्रारम करिये और अगर जदी ऐसा आपने किया है तो बहुत ही अच्छा है आपके लिए तो शुब कामनाई जो है वो हकीकत में फली भूत होँगी बाकियों को सिरầ हम बोल लेंगे प्रंतूर उनके जीवन में फली भूत महीं होपाएंगी क्योंकि भगतों के जीवन में ही तो राम जी आएंगे और भग बनने का सरल तरीका ये है कि हम हरे कृश्न रोज हर समय जब भी टाइम मिले जब करें चारण करें सुने और यह भगवदीता हम आपको बता रहे हैं आपको तेरा घंटे के अंदर भगवदीता समझ में आ जाएगी बहगवान राम की आज्या समझ में आ जाएगी और आपको समस्त जो जिस कृपा को आप चाहते हों समस्त कृपा पर आपको जाएगी तो फिर से आप से अनुरोद करते हुए गिवगीता.com पे जाएगी जी आएगी जी आएगी जी आएगी जी आएगी जीवन को सफर बनाईए और इन शुब काम ना हो के सहित फिर से बहुत बाद आप सब्सक्राइब धन्यवाद सुनने के लिए अगरे कृष्णा जैए गहरो रही जैए सीता राम रक्ष्मन बादमार्पार्ण से